सभी को नमस्कार। दोस्तों, आज का वीडियो बड़ा खास होने वाला है। आप लोगों के बहुत सारे ऐसे comment आते हैं कि सर जैसे आपका दो तीन बार attempt हो चुका है, प्रीलिम्स नहीं हुआ या मेंस के एग्ज़ाम में फेल हो गए, तो पढ़ाई के दौरान बहुत सारी चिंता भी होती है, या मतलब और क्या Plan हो सकता है कि UPSC के साथ साथ हमें किन चीज़ों के बारे में सोचना चाहिए। तो ऐसे ही बहुत सारे प्रैक्टिकल जो क्वेश्चन आपके, उनका आज इस वीडियो में आपको जवाब मिलेगा। और साथ में जो मेरा अनुभव है UPSC को जर्नी को लेकर, आप जानते हो एक अच्छा खासा अनुभव है। जैसे पहली बार मैंने जो अपना एग्जाम है प्रीलिम्स एग्जाम 2012 में दिया था, फिर 2014 में इंटरव्यू में पहुंचा, 16 में भी इंटरव्यू में पहुंचा, 19 के एग्जाम में इंटरव्यू में पहुंचा। तो एक अच्छा खासा अनुभव है कि कई बार हम फेल होते हैं, कई बार पास होते हैं, इंटरव्यू तक पहुंचते हैं, फिर गिरते हैं, फिर उठते हैं। तो एक मतलब आप समझ सकते हो इस जर्नी का जो अनुभव है आपके बिल्कुल काम आने वाला है। साथ में एक प्रैक्टिकल टिप्स मैं आपको ये देने वाला हूँ कि जैसे कई बार ये होता है कि केवल UPSC को ही नहीं फोकस करना चाहिए, अपने जीवन के जो अन्य पार्ट है, जीवन आपका चलता रहता है, आपके परिवार के साथ समय है, या Plan भी हो सकता है, जॉब भी एक पार्ट टाइम जॉब भी आपके लिए ये हो सकता है कि आपको करना चाहिए। जैसे मैं अपनी बात करूँ, शुरुआती स्टेज पर जैसे मैं 2012-13 में प्रीलिम्स पास नहीं कर पाया था, उस समय तो सी सी का और खौफ था कि कट ऑफ में <laughs> मार्क्स जुड़ जुड़ते थे, तो मेरा सी सी उतना अच्छा नहीं था, मतलब एक एवरेज ही था उस समय। तो सी सी और जी एस दोनों की कट ऑफ जुड़ती थी, तो मेरा नहीं हो पाया था। तो 2014 में मैंने क्या किया, पहली बार मतलब प्री पास किया और उस साल इंटरव्यू तक पहुंचा। और साथ में मैंने 2014 से ये काम कर लिया था कि मैं आ, मतलब साल में कुछ समय किसी कोचिंग में जाकर पढ़ाता था, वहाँ से कुछ अर्निंग होती थी। हाँ, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं थी कि बहुत ज़्यादा उस पर डिपेंड था। नॉर्मली ये होता था कि साल में आप मान के चलो एक दो महीना, मुश्किल से एक महीना मैं उस समय किसी कोचिंग में पढ़ाता था। जैसे 2016 के आसपास भी मैं किसी न किसी कोचिंग में, जैसे दिल्ली में आप जानते हो बहुत सारी कोचिंग है जहाँ पे कंटेंट और कॉपी चेकिंग का काम होता है, वो तब होता है जब आप मेंस लिखते हो या इंटरव्यू तक आप पहुँचे हो तो आपको ऐसा काम मिल जाता है। तो मैं ये क्यों बता रहा हूँ, इसलिए बता रहा हूँ कि बहुत सारे जो एस्पिरेंट है एक गलती कर लेते हैं कि अपनी UPSC की तैयारी को लंबा खींच लेते हैं। मैं ये नहीं कहता हूँ कि आपको लंबा नहीं खींचना है या आपको अपना सपना छोड़ देना है, ऐसा नहीं कह रहा हूँ। कहने का मतलब है जैसे आ, मेरा सजेशन आप लोगों के लिए होगा कि यदि आपके तीन चार attempt हो चुके हैं और आपने प्रीलिम्स ही पास नहीं किया है, ठीक है, और तो आपको एक विकल्प देखना चाहिए। विकल्प क्या हो सकता है, जैसे एक विकल्प ये हो सकता है कि आपको अपना जो स्टेट पीसीएस है उसको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। आप UPSC की एग्ज़ाम दे रहे हो, दो तीन बार से आपका प्री नहीं हुआ, तो एक मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपने पढ़ाई नहीं की, आपके पास एक अनुभव है पढ़ने का, क्योंकि आप ये बात भी सही है कि UPSC में सभी लोग प्री पास नहीं करेंगे। पाँच छः लाख पाँच छः लाख जो एस्पिरेंट बैठते हैं उनमें से दस पंद्रह हज़ार लोग ही प्री पास करते हैं, लेकिन सीरियस एस्पिरेंट लगभग पचास हज़ार मैं मान के चलता हूँ। तो ये जो अन्य एस्पिरेंट है जो बार बार प्री नहीं पास कर पा रहे हैं, तो मैं ये मानता हूँ उनकी तैयारी अच्छी है, उनको अपना स्टेट पीसीएस ज़रूर ट्राई करना चाहिए। साथ में ये हो सकता है कि आजकल जो ऑनलाइन का ज़माना है ना, आपके पास बहुत ज़्यादा विकल्प है, आप कंटेंट तैयार कर सकते हो। जैसे मैं अपना भी बताऊंगा साथ में कि जैसे मैं मैंने आपको बताया अपना अनुभव कि मुझे चिंता क्यों नहीं हुई। हाँ, एक समय ये था कि चलो मैं जब तीन बार इंटरव्यू तक पहुंचा हूँ तो एक चिंता तो स्वाभाविक होती है नॉर्मली कि घर वालों को भी टेंशन होती है कि पता नहीं कब <laughs> जॉब लगेगा, क्योंकि इंटरव्यू तक जाकर वापस आते हैं तो फिर आ, उस समय थोड़ी समस्या तो आती है। मैं नहीं कहता हूँ कि मैं समस्याओं मैं मैंने समस्या बिल्कुल भी फेस नहीं किया, मुझे कोई कभी चिंता नहीं हुई, ऐसा नहीं कह रहा हूँ। मैंने कहा कि मुझे ज़्यादा चिंता क्यों नहीं हुई, उसकी एक वजह थी कि मैंने अपना जो प्लान बी है ना हमेशा साथ रखा। कौन सा प्लान बी? teaching वाला, कि मुझे हमेशा से था। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आ, जैसे बहुत ज़्यादा उसमें टाइम मैंने दिया, ऐसा टाइम नहीं दिया। नॉर्मली ये था कि अपने आप वो आया था कि 2014-16 ऐसे बीच बीच में जब जब मुझे मौका मिला कहीं पढ़ाने का। और जैसे मेरा यूट्यूब पे आने की जो जर्नी है वो भी इंटरेस्टिंग ही है कि मैं एक कोचिंग में पढ़ा रहा था, लगभग एक महीना मैंने वहाँ पढ़ाया था और उस समय कोविड भी आ गया था। तो उस समय मुझे ये लगने लगा था कि एक विकल्प होना चाहिए। जैसे विशेषकर 2019 का जो मैंने एग्ज़ाम दी थी उसमें जो इंटरव्यू हुआ था 2020 में हुआ था, मार्च, हाँ मार्च 2020 में IAS वाला इंटरव्यू हुआ था। और उस साल रिजल्ट कोविड की वजह से काफ़ी लेट हो गया था क्योंकि इंटरव्यू लेट हो गए थे, तो अगस्त सितंबर के आसपास रिजल्ट आया था। तो मुझे उस साल विश्वास था कि इस बार मेरा UPSC में हो जाएगा, लेकिन उस साल भी नहीं हुआ। तो अब मेरे पास चैलेंज ये था कि आ, मतलब आ, साथ में अब <laughs> सर्वाइवल की समस्या आती है। जब आप अट्ठाईस उनतीस तीस के हो जाते हो तो अपने आप को लगने लगता है कि यार अब कब तक घर वालों पर हम बोझ रहेंगे। और वैसे घर वालों पर बोझ नहीं होते हैं क्योंकि घर वाले हमेशा सपोर्ट कर, करते हैं बड़े सपने के लिए। लेकिन आजकल का जो चैलेंज UPSC का हो गया ना, जिस हिसाब से UPSC का आजकल पेपर आने लगा है, सी सेट का पेपर है, यहाँ पे श्योरिटी से कोई नहीं कह सकता कि उसका कब होगा। और इसमें डरना भी नहीं है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि आप अपना सपना छोड़ दो, सपना तो बिल्कुल नहीं छोड़ना है, लेकिन साथ में कुछ और चीज़ें ट्राई ज़रूर करनी चाहिए आपको, जो आपको बचाएगी बहुत सारी मानसिक समस्याओं से। तो आ, हमारे पास विकल्प क्या हो सकते हैं कि जैसे तीन चार attempt हो गए तो उसके पास क्या विकल्प हो सकते हैं। तो एक हमने बात की आपकी जो स्टेट पीसीएस की एग्ज़ाम है उसके बारे में, आपको निश्चित रूप से वो एग्ज़ाम देनी चाहिए। जैसे अभी आ, मैं राजस्थान से हूँ तो राजस्थान के अंदर अभी आर एस की एग्ज़ाम आई हुई है, अच्छा मौका, अच्छी वैकेंसीज है, तो आपको वो ज़रूर ट्राई करना चाहिए। साथ में आपने यदि एम ए नेट वगैरह कर रखा है तो आप कॉलेज जो लेक्चर के आते हैं वो ज़रूर ट्राई करना चाहिए, नो डाउट। इसमें आप बाद में दिलाना UPSC, कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा गैप लेके ऐसा कर सकते हो। और जैसे अभी जो बिल्कुल आप बिगनर ही हो, आप शुरुआत करें तो आप बिल्कुल दो तीन attempt उस पर फुल फोकस होके दे सकते हो। लेकिन दो तीन attempt के बाद में ये प्लान अपना ज़रूर रखना, क्योंकि ये क्यों बता रहा हूँ, ये आपको उन समस्याओं से बचाएगा जो आने वाले वक्त में आप <laughs> फेस करने वाले हो। यदि आप ऐसा रखते हो तो आपका कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा होगा और आप मतलब बहुत जल्दी सफलता ले सकते हो। ये मैं अपने अनुभव से भी बताता हूँ। साथ में जैसे मैंने कोई ऐसा स्थायी रूप से कोई जॉब नहीं लिया, स्टेट पीसीएस को उतना फोकस नहीं किया, लेकिन मैंने teaching को फोकस किया। और अभी जैसे आपको पता है अभी तो यूट्यूब पर हूँ तो एक तरह से बहुत अच्छा ही जॉब है, इसमें ज़्यादा चिंता ही नहीं है। और नॉर्मली जितना टाइम मिलता है, ठीक है, अच्छा कंटेंट बनाने में, अच्छी किताबें लिखने में मज़ा आ रहा है। ये ऐसा जॉब है जिसमें मैं अपने आप को कह सकता हूँ कि बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहा हूँ। और जहाँ पर आर्थिक जो समस्या थी वो सब यहाँ पे वो भी सुलझा ली गई है, क्योंकि अच्छा एक प्लेटफॉर्म है, काम करते हो आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे काम करते हो तो आपके पास अच्छा स्किल भी होगा, आपको काम करने का मज़ा भी आएगा।
ये भी होगा घर से बाहर नहीं जाना होगा। मुझे जैसे यहाँ पे खेत में रहना पसंद है, पहले से ही पसंद था। मैं जब भी मुखर्जी में रहता था पहले समय तो मैं बहुत जल्दी वहाँ से छोड़ के घर पे आ जाता था। विशेषकर जब एग्ज़ाम प्री पास में होती थी या मेंस की एग्ज़ाम होती थी, विशेषकर मेंस की सब एग्ज़ाम मैंने यहीं से दिए, ऑनलाइन टेस्ट देता यहाँ से लिख के। तो मैं अपना अनुभव बता सकता हूँ कि मुझे यहाँ खेत में रहना पसंद था। और जैसे अभी यूट्यूब पे पढ़ाना और किताबें लिखना ये सब यहीं से कर रहा हूँ, गाँव से खेत से कर रहा हूँ, तो और ज़्यादा मज़ा आ रहा है कि ये बात सही थी कि जैसे हमारे क्षेत्र को आप देखोगे यहाँ पे, तो यहाँ पे अभी पानी जो है ना एक संकट के रूप में देखने को मिल रहा है। जो ग्राउंड वाटर क्राइसिस है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे है, उतनी फसलें अब नहीं होती। ज़्यादातर जो फसलें हम आसपास में उगाते हैं वो परंपरागत फसलें हैं। तो परंपरागत फसलों से केवल आप ये जानते हो भरण पोषण होता है, मतलब कोई एक्स्ट्रा इनकम ज़्यादा नहीं होती। हालांकि पशुपालन वगैरह यहाँ पे अच्छा होता है। तो <laughs> कभी-कभी मैं सोचता था कि अपना जो एक पुश्तैनी ये कार्य है ये भी कभी करना होगा तो करेंगे, लेकिन इनोवेशन के साथ में। ऐसा नहीं कि मैं परंपरागत रूप से पशुपालन या कृषि करने लग जाऊँगा, ऐसा नहीं है। और जब मैंने यूट्यूब शुरू नहीं किया था उससे पहले मैंने एक बार रियल में ट्राई भी किया था। आप पीछे यहाँ पे टिन शेड वगैरह देख सकते हो, हमारे यहाँ प्याज की खेती होती है, लेकिन प्याज में एक समस्या है कि जब हम प्याज उगाते हैं तो उस समय क्या है उतने अच्छे कीमत भाव नहीं मिलते, चार पाँच रुपये मिलते तो उसमें तो लागत ही वसूल नहीं हो पाती है। तो उस साल मैंने कुछ यूट्यूब पे research करके कुछ ऐसा वेयर हाउस मतलब या जिसको हम के जो स्टोरेज बोलते हैं अच्छा बनाया था, एक पंखों का स्टोरेज था जिसमें उस उस साल अच्छा <laughs> मतलब कह सकता हूँ वो एक अच्छा एक्सपेरिमेंट था और अच्छा मुनाफा भी हुआ था, यानी तीन गुना कीमत उस समय मिली थी। तो मुझे ऐसा लगा कि मैं खेती में भी कर सकता हूँ। मेरे मन में हमेशा जो विचार आते थे खेती को लेकर आते थे कि मैं अच्छा पशुपालन करूँगा और अच्छी खेती करूँगा, लेकिन फिर साथ में यूट्यूब पे आना हुआ और यूट्यूब पे आप लोगों का प्यार और मतलब अच्छा लगने लगा। और अभी तो चलो अभी तो कृषि के बारे में ज़्यादा नहीं सोचता हूँ, पढ़ाने के बारे में सोचता हूँ। और इस वीडियो में जैसे ये भी है कि आप इन चीज़ों को सीख सकते हो कि जीवन के जो अन्य पल है ना, मत छोड़ना उसको यार। जैसे मैं अपना प्रैक्टिकल अनुभव है कि दो हज़ार पंद्रह में इंगेजमेंट हो गई थी, मैंने उसको कभी उन चीज़ों से भागा नहीं, क्योंकि हमारी, हमारा जो समाज है या हम, हम जहाँ से आते हैं वहाँ पे शादी तो और बहुत जल्दी हो जाती है। मुझे एटलीस्ट इतना टाइम तो मिला कि मैं UPSC की तैयारी कर रहा था, तो पच्चीस छब्बीस साल के बाद में ये मौका मिला कि मुझे अब आगे क्या करना चाहिए। तो 2015 में इंगेजमेंट, 17 में शादी, तो मैंने जीवन के जो अपने जो पल है, जो मुझे अपने परिवार के साथ बिताने थे या मुझे अपने जो डिसीज़न लेने थे अपने जीवन को लेकर, उनको कभी नहीं छोड़ा कि केवल UPSC को फोकस कर रहा हूँ, ऐसा कभी नहीं हुआ। आप देख भी सकते हो मेरे जीवन के पहलुओं को, आप हमेशा मेरे साथ जुड़े रहते हो। तो ये प्रैक्टिकल वीडियो क्यों बना रहा हूँ, इसके पीछे कहानी ये है कि हमें केवल ये नहीं करना है कि हम चार पाँच सात दस साल तक केवल UPSC के पीछे लग जाएं। एटलीस्ट कोई तो स्किल आप अपने, क्योंकि होता है, मैं ये नहीं कहता हूँ कि जैसे मैंने एक दुविधा भी देखी है, बहुत सारी परेशानी देखी है। चलो मुझे तो यहाँ पे यूट्यूब पे काफ़ी सफलताएं मिल गई, मेरे पास आज जो आज जॉब की समस्या नहीं है। इवन मेरे साथ अपनी टीम में पाँच दस लोग अच्छे मतलब काम भी करते हैं साथ में, तो उनका भी मतलब यहाँ पे काफ़ी स्किल में सुधार हो रहा है, मैंने ये देखा है धीरे धीरे। तो बहुत सारे ऐसी आपके आसपास देखना अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा है। आप दिल्ली में रहते हो तो बहुत सारी कोचिंग है जो आपको कंटेंट राइट का, कंटेंट, कंटेंट राइटर का जॉब देती है, या आजकल वीडियो एडिटिंग से लेकर बहुत सारे स्किल है, यूट्यूब पर सब कुछ आप ढूंढोगे अपने लायक मिल जाएगा। अदरवाइज़ आप गवर्नमेंट जॉब की ओर जाना चाहते हो, कोई भी एग्ज़ाम हो सकती है उसकी ओर ट्राई कर सकते हो, तो वो भी एक अच्छा विकल्प आपके लिए हो सकता है। तो बहुत सारी चीज़ों को लेकर हमने अभी डिस्कशन किया। ये वीडियो बनाने का जो मुख्य मकसद था, अभी हाल ही में जैसे सी सेट को सी सेट का पेपर हुआ या जीएस का पेपर हुआ, तो बहुत सारे बच्चों में नकारात्मक चीज़ें आ गई कि उनका भविष्य क्या होगा। तो ऐसी बात नहीं है, मतलब ये एक एग्ज़ाम है, एक प्रोसेस है जो चलता रहेगा। एग्ज़ाम का जो कंपटीशन का लेवल है वो भी बढ़ता रहेगा। हाँ, सी सेट को लेकर कुछ दिक्कतें हैं जो काफ़ी मतलब समस्या है, उनको मुझे लगता है आने वाले वक्त में सुलझा लिया जाएगा, जिस हिसाब से एस्पिरेंट अपनी बातों को भी रख रहे हैं अलग अलग प्लेटफॉर्म पे, ठीक है। और रही बात मतलब आगे की, जैसे आपको कैसे करना है, तो वही बात है कि लास्ट में फाइनली ये कहना चाहूँगा कि ड्रीम तो नहीं छोड़ना है, ठीक है। आपको जो UPSC का आपने IAS बनने का लक्ष्य रखा है वो तो छोड़ना ही नहीं है, लेकिन ये बात थोड़ा ध्यान रखें कि अपना मतलब कुछ प्लान, बैकअप प्लान ज़रूर रखें, क्योंकि आज का कंपटीशन थोड़ा सा ऐसा हो गया है जिसमें कोई श्योर नहीं कह सकता मेरा हो ही जाएगा इस साल। आप ये देखते हो कि जो टॉप लिस्ट में आते हैं या फर्स्ट सेकंड रैंक पे आते हैं, वो भी ये नहीं कह सकते कि मैं इस साल IAS बन जाऊँगा या बन जाऊँगी, है ना। तो इसका मतलब ये है कि काफ़ी ज़्यादा अनिश्चितताएँ यहाँ पे है, तो अनिश्चितताओं का थोड़ा सा अपना बैकअप करके या कुछ अन्य जॉब लेके समाधान कर लो। और मैंने ये नॉर्मली देखा है जिनका बैकअप प्लान ठीक होता है, क्योंकि जैसे आई आते हैं या जो मेडिकल लाइन से आते हैं, एम बी करके आते हैं, उनके पास उनका पार्ट टाइम जॉब हमेशा रहता है। लेकिन जो सामान्य ह्यूमैनिटीज़ के एस्पिरेंट होते हैं उनके लिए थोड़ी सी दिक्कतें ज़्यादा होती है। सामान्य जो बी ए की है, जिसने बी कॉम की है, बी एस सी की है, तो टीचिंग जॉब के अलावा अन्य जॉब में थोड़ी समस्या आती है, तो वो भी आप इनको ज़रूर देख सकते हो। तो ऐसा ही मतलब अपना <laughs> मैंने कुछ अपना प्रैक्टिकल अनुभव बताने की कोशिश की है। और जैसे आसपास देख सकते हो, मैं तो यार इन्हीं पलों को जीता हूँ, इन्हीं पलों में जीता हूँ, प्रेजेंट में जीने की कोशिश करता हूँ। यही शायद मुझे अच्छा लगता है कि मुझे गांव में खेत में रहते ये लगता है कि कभी भाग दौड़ की उस ज़िंदगी में जाना ही नहीं है। <laughs> ठीक है। हाँ, जो ड्रीम देखा कि हाँ मुझे भी, जैसे मैंने ड्रीम देखा कि मुझे सिविल सेवा में जाना है, तो काफ़ी हद तक मेरा मतलब ये हुआ था कि जैसे बार बार इंटरव्यू तक पहुंचा तो मुझे लगा अब हो जाएगा, लेकिन थोड़ा सा वहाँ पे इंटरव्यू को लेकर उतना मैं सहज नहीं था। और मेरी एक, जैसे आप लोग पूछते हो कि एक कोई वजह जिसकी वजह से नहीं हुआ, तो इंटरव्यू में मेरा अच्छा वहाँ पे प्रदर्शन नहीं था। मैं अपने आप को ही बिल्कुल दोषी मानता हूँ कि मुझे जो तीन मौके मिले थे उसमें सही से मैं अपने आप को अपनी बात रख नहीं पाया वहाँ पे, है ना। वहाँ पे कैसी ऐसी कोई समस्या नहीं थी, ऐसी कोई भेदभाव की समस्या वहाँ पे होती नहीं है। रिटर्न में अच्छे मार्क्स थे, आप जानते हो 2016 में 821 थे, तो उसके हिसाब से अच्छी रैंक मतलब टॉप 100 टॉप 200 में अच्छी रैंक आ सकती थी, लेकिन चलो कोई बात नहीं है। तो ऐसे ही सपोर्ट करते रहना, ऐसे ही प्यार देते रहना। साथ में आप चाहो तो हमारी जो वेबसाइट वगैरह उन पर विजिट करना, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। आपको अच्छा कंटेंट भी जो मैं बना के देता हूँ, ठीक है, वो वहाँ से आप देख सकते हो। तो मिलते हैं एक और वीडियो में, ऐसे ही आप comment करके बताना कि किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए, हम ऐसे प्रैक्टिकल वीडियो बनाते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।